सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को और बेल आइकन को दबाइए हमारी लेटेस्ट सारी वीडियोस सबसे पहले देखने के लिए।
जय श्री राम दोस्तों, कैसे हैं आप सब। दोस्तों आज की वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कि आप तीस रुपये के अंदर अयोध्या जो राम मंदिर है वहाँ कैसे पहुँच सकते हैं और किस तरह से जो है दर्शन कर सकते हैं। ठीक है, ये रेलवे सेंट्रिक वीडियो हम जो है बनाने वाले हैं। ठीक है, तो आज के वक्त में हर इंसान को जो है AYODHYA RAM MANDIR जाना है, दर्शन करने हैं। एंड सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है कि वहाँ का जो रेलवे स्टेशन रेलवे स्टेशन है या पूरा रेल नेटवर्क है और उसके आसपास का एरिया है वो अभी अभी बन, बना है। तो वहाँ के वहाँ पे क्या हो रहा है दोस्तों, कनेक्टिविटी बिल्ट हो रही है धीरे धीरे करके। <clears throat> आप समझ रहे हैं। और ऐसे में एक सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ क्या है ना कि ये कोई ज़रूरी नहीं है कि आपकी सिटी से वहाँ के लिए ट्रेन अवेलेबल हो, ये कोई गारंटी नहीं है। अच्छा, इस वीडियो में हम लोग एक चीज़ और जो है अज्यूम कर रहे हैं कि हम आपको बजट ट्रैवल बता रहे हैं। आप बजट में ट्रैवल करने वालों में से हो जिसको एकदम सस्ते सस्ते के अंदर ट्रैवल करना, पैसा फेक ट्रैवल नहीं करना। अगर आपको पैसा फेंक के ट्रैवल करना है, आपका फ्लाइट एक बहुत अच्छा ऑप्शन है, आप बड़े आराम से वहाँ पे जो है ट्रैवल कर सकते हैं, अयोध्या पहुँच सकते हैं। तो दोस्तों रेलवे यहाँ पे चलाने वाला है एक मेमो ट्रेन जो कि लखनऊ से अयोध्या के बीच में जो है चलने वाली है और ये मात्र आपको तीस रुपये में सफ़र जो है करा के देने वाली है। ठीक है, आप में से कई लोग कहेंगे हम ट्रेन से क्यों जाएँ, बस से भी जा सकते हैं। तो दोस्तों बस का जो किराया है वो लगभग लखनऊ से अयोध्या के बीच में <clears throat> डेढ़ सौ रुपये के आसपास जो है, है। और सबसे अच्छी बात पता है क्या है दोस्तों, जो ये जो ट्रेन है अगर ये अयोध्या धाम जंक्शन तक जाती है, ठीक है, तो अयोध्या धाम जंक्शन से जो राम मंदिर का रेलवे मंदिर है वो मात्र एक किलोमीटर दूर है। आप स्टेशन उतर के अगर आप हष्ट पुष्ट सही हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, तो आप वॉक करके बड़े ईजिली जो है जा सकते हैं, आपको कोई एक्स्ट्रा पैसा देने की यहाँ पे जो है ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो जैसा कि मैंने शुरू में बताया कि रेलवे अभी कनेक्टिविटी को डेवलप कर रहा है, तो आपकी सिटी से ट्रेन अवेलेबल है या नहीं अभी कुछ नहीं कहा जा सकता, लेकिन आपकी सिटी से लखनऊ तक, कानपुर तक गाड़ी जो है ईजिली अवेलेबल होगी, इतना मैं समझ सकता हूँ। तो आप अगर लखनऊ पहुँच सकते हैं, लखनऊ पहुँचिए और वहाँ से आप जो है ये मेमो ट्रेन पकड़ के जो है ट्रैवल कर सकते हैं। दोस्तों ट्रेन का जो टाइमिंग रखे गए हैं वो शाम के समय में ये लखनऊ से जो है चलेगी और जिससे आप जो है रात तक मतलब नौ साढ़े नौ दस बजे तक जो है अयोध्या पहुंच जाएं, फिर आप वहाँ पे जाके विश्राम करें और अगले दिन सुबह सुबह दर्शन करें और फिर जो है आप लोग लौट सकें जिस भी तरीके से आप जो है लौटना चाह रहे हैं। तो एक बहुत अच्छी चीज़ है आप लोगों के लिए। अब दोस्तों इस वीडियो को बनाने का कारण क्या था या मैं आपको एक छोटी सी एक मेमो ट्रेन के बारे में बता भी क्यों रहा हूँ ये समझिए। दोस्तों यदि आप बस से ट्रैवल करते हैं लखनऊ से लेकर अयोध्या के बीच में, एक तो आपको पाँच गुना किराया देना पड़ेगा। चलो एक बार को आप वो देने को तैयार भी होते हैं अगर, तो जो बस आपको छोड़ेगी वो लगभग कितना दूर छोड़ेगी कि लगभग आपसे पचास रुपये और ऑटो या बैटरी ई रिक्शा वाला जो है वहाँ से चार्ज करेगा आपको अयोध्या धाम पहुँचाने के लिए। वहीं ये जो ट्रेन है अगर ये धाम तक चल जाती है, क्योंकि रेलवे ने इसके लिए अभी क्लैरिफाई नहीं करा है, अगर ये ट्रेन धाम तक जाती है, अयोध्या धाम तक चलती है आने वाले टाइम के अंदर, तो आप इस ट्रेन से डायरेक्टली अयोध्या धाम उतरेंगे, वहाँ से आप सीधा बाय वॉक करके जो है AYODHYA RAM MANDIR पहुँच सकते हैं। अगर आप लोग ट्रैवल करेंगे या आप लोगों के लिए कितनी बेनिफिशियल होगी मुझे कमेंट में ज़रूर से बताइएगा। इस छोटी सी एक अपडेट वीडियो में दोस्तों इतने रखते हैं।